एलो बच्चों, लेट सी इस क्वेस्टन, दा क्वेस्टन से इज, एट ए सर्टेन प्लेस, दा एंगल ओफ डिप इज थर्टी डिगरी, एंड दा ओरिजोंटल कंपोनेंट ओफ आथ्स मेगनेटिक फिल्ड इज, 0.50 और स्टीड, दा आथ्स टोटल मेगनेटिक फिल्ड इन रूट 3, 1, 1 बाइ रूट 3, 1 बाइ 2, क्वेस्टन में कहा गया है कि at a certain place, जो एंगल ओफ डिप है, वो 30 डिगरी है, और जो होरिजन्टल कंपोनेंट ओफ अर्थ मेगनेटिक फिल्ड है, 0.50 और स्टीड है, तो जो आर्थ का टोटल मेगनेटिक फिल्ड है, इन और के लिए हमारा की कॉंसेप्ट यू जो रहा है, that is the magnetic field, magnetic field, ठीक है, तो क्वेस्टन में कहा गया है कि जो एंगल ओफ डिप है, वो 30 डिगरी है, एंगल ओफ डिप है, यह हमारे पास है, 30 डिगरी, ओके, और जो होरिजन्टल कंपोनेंट ओफ magnetic field कितना हो जाएगा, horizontal component ओफ ए, magnetic field है, magnetic field है, that is, पी कोस थिटा, P cos theta that means P cos of 30 degree which is 0.5 तो जो P हो जाए हमारे पास है वो जाए हमारे पास है 0.5 ठीक है P हो जाए हमारे पास है 0.5 upon cos 30 degree हम जानते हैं कि cos 30 degree की वे लिए होती है root 3 by 2 let me see हो जाए हमारे पास है 1 upon root 3 तो जो हमारे पास अर्थ का magnetic field आ गाया वो आ गाया 1 by root 3 option से इदा correct answer so this is your final answer hope you understood it well best of luck